इसमें हमारा थोड़ा सा पार्ट रहता है जो कन्वर्शेशन है यहां पे आरियन की और कम्प्यूटर की देखते हैं क्या हुआ अब जो आरियन है वो क्या कहता है I do not depend on electricity or batteries to work मैं batteries और जो बिजली है उन पर depend नहीं रहता I work on my own मैं अपने आप काम करता हूँ इट मिन्स ना तो मुझे बैटरी की जुरूरत है काम करने के रिए ना ही मुझे बिजली की मैं तो अपने आप काम कर लेता हूँ अब computer क्या कहता है I cannot work without electricity or batteries मैं battery और बिजली के बिना काम नहीं कर सकता अब computer जो है या तो वो बिजली से चलता है या फिर बैटरी से अपने आप वो नहीं चलता अब आरियन क्या कहता है I can work without taking any instructions मैं काम करता हूँ कैसे किसी के बिना निर्देशों के कोई निर्देश मुझे देगा या नहीं देगा उसकी मुझे जरूरत नहीं है मैं आपने आप ही अपने काम कर सकता हूँ अब computer क्या कहता है I need instructions from you to work मुझे निर्देशों के जरूरत है आपका काम करने के लिए अब computer जो भी काम करेगा जो instructions हम उसको देंगे वो तब ही करेगा दरवाईज वो अपने आप काम नहीं करेगा A computer is a man-made machine computer एक आदमी के दवारा बनाई गई machine है and is dependent on man और यह आदमी पर निर्भर है It cannot even start work without our instructions अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि यह जो है हमारे निर्देशों के बिना शुरू काम को शुरू नहीं कर सकता जो हम इसको instructions देंगे यह उन्हीं क्या coding काम करेगा but when we use computers for our work लेकिन जब हम computer का use करते हैं हमारे कामों के लिए The computers work better than us computer जो है हमसे अच्छा काम करता है Is not it interesting यह है क्या यह दिल्चस्प नहीं है अब यहाँ पे क्या explain किया गया है कि कुछ चीजे ऐसी है जो हम computer से ज्यादा बहतर कर सकते हैं लेकिन कुछ चीजे ऐसी हैं जो computer हमसे ज्यादा बहतर कर सकता है लेकिन जो काम computer हमसे ज्यादा बहतर कर सकता है वो हम नहीं कर सकते जैसे हम जैसे light चली गई और हमें computer का use करना है तो हम computer का use नहीं कर सकते लेकिन हम अपने आप वो काम कर सकते हैं बट इसमें डिफ्रेंस क्या है कि कंप्यूटर हम से उस काम को जल्दी करेगा और बेहतर करेगा ओके बीटा तोड़े वी विल रीड ओन यावर पेज नमबर ट्वेंटी थी